सोशल मीडिया पर इस समय लक्षद्वीप वर्सेस मालदीव की एक जंग छिड़ी हुई है। पीएम नरेंद्र मोदी की लक्षद्वीप की यात्रा के बाद ये बहस शुरू हुई है। पीएम की इस यात्रा से अटकलें लगाई गई कि मालदीव के पेच कसने के लिए भारत अपने द्वीपों में टूरिज्म को बढ़ावा देने की कोशिश कर रहा है। पीएम मोदी के दौरे के बाद से लक्षद्वीप गूगल सर्च इंजन पर सबसे ज्यादा सर्च किए जाने वाला कीवर्ड रहा है। शुक्रवार को पचास हजार से अधिक लोगों ने केंद्र शासित प्रदेश को गूगल पर देखा। इसकी वजह ये पीएम की पोस्ट भी रही, जिसमें उन्होंने इस जगह की आश्चर्यजनक सुंदरता और वहां के लोगों की गर्मजोशी के बारे में लिखा। नरेंद्र मोदी के लक्षद्वीप दौरे के बाद सोशल मीडिया पर आग भड़काने का काम मालदीव की सत्ताधारी पार्टी के नेताओं के ट्वीट ने किया। इन ट्वीट में नरेंद्र मोदी का मजाक उड़ाया गया तो भारतीयों को गंदा कहते हुए नस्लीय टिप्पणियां दी गईं। इसमें जाहिर रमीज और मरियम शियोना खास तौर से अपने कमेंट के चलते सोशल मीडिया पर भारतीयों के निशाने पर आए। इसी का नतीजा था कि सोशल मीडिया पर रविवार को बॉयकॉट मालदीव ट्रेंड करने लगा। इस विवाद के बीच कुछ भारतीयों ने मालदीव जाने के प्लान को बदल दिया है। कुछ लोगों ने अपनी रद्द की गई मालदीव यात्रा से जुड़ी तस्वीरें पोस्ट करते हुए मालदीव सरकार को आर्थिक नुकसान की बात कही। कई फिल्मी सितारों ने भी लक्षद्वीप को प्रमोट किया है। ऐसे ही ट्वीट्स का जवाब देते हुए मालदीव सरकार के मंत्रियों की ओर से आपत्तिजनक शब्दों का इस्तेमाल करते हुए ये कहने की कोशिश की गई कि मालदीव की तुलना में लक्षद्वीप से करना सही नहीं है। मालदीव और लक्षद्वीप की तुलना करते हुए कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। भारत से मालदीव पहुंचना आसान है और कम वक्त में पहुंचा जा सकता है। मालदीव वीज़ा फ्री है। लक्षद्वीप जाने के लिए आपको परमिट लेना होता है। भारत से अच्छी खासी संख्या में मालदीव जाने के लिए फ्लाइट्स उपलब्ध हैं। वहीं अगर आप लक्षद्वीप फ्लाइट से जाना चाहते हैं तो फ्लाइट्स की संख्या कम है। इस कहानी में हम यही समझने की कोशिश करेंगे कि मालदीव और लक्षद्वीप एक दूसरे से कितना अलग है और ये तुलना सही है या गलत। दोस्तों, सबसे पहले मालदीव के बारे में जान लेते हैं। मालदीव में माल शब्द मलयालम की माला से आया है। मालदीव में माल का मतलब माला से है और द्वीप का मतलब द्वीप से है, यानी द्वीपों की माला। 1965 में ब्रिटेन से आज़ादी मिलने के बाद शुरू में यहाँ राजशाही रही। नवंबर 1968 से इसे गणतंत्र घोषित कर दिया गया। मालदीव भारत के दक्षिण पश्चिमी में स्थित है। भारत के शहर कोची से मालदीव की दूरी करीब 1000 किलोमीटर है। ये 1200 द्वीपों का एक समूह है। ज्यादा द्वीपों में कोई नहीं रहता है। मालदीव का क्षेत्रफल 300 वर्ग किलोमीटर है, यानी आकार में दिल्ली से करीब पाँच गुना छोटा। मालदीव की आबादी करीब चार लाख है। मालदीव में दिवेही और इंग्लिश बोली जाती है। मालदीव का कोई भी द्वीप समुद्र तल से छह फुट से अधिक ऊंचा नहीं है। जलवायु परिवर्तन के कारण समुद्र के बढ़ते जल स्तर की नज़र से मालदीव पर खतरा बना रहता है।
इस देश की अर्थव्यवस्था पर्यटन पर टिकी हुई है। यहाँ के द्वीपों की अर्थव्यवस्था भी पर्यटन पर निर्भर करती है। मालदीव की अर्थव्यवस्था में राष्ट्रीय आय का एक चौथाई से ज्यादा हिस्सा पर्यटन से आता है। 2019 में हर साल मालदीव आने वाले टूरिज्म की संख्या करीब 20 लाख रही थी। हालांकि कोरोना के दौर में ये संख्या काफी कम रही थी। मालदीव जाने वालों में सबसे बड़ी संख्या भारतीयों की है। बीते साल भारत से मालदीव करीब 2 लाख लोग गए थे। 2021 में करीब 3 लाख और 2022 में ये संख्या करीब ढाई लाख थी। मालदीव के मीडिया संस्थान के मुताबिक मालदीव आने वाले सबसे ज्यादा पर्यटक भारतीय हैं। नीले समंदर से घिरे सफेद रेत के किनारों वाले द्वीप पूरी दुनिया के पर्यटकों को अपनी तरफ खींचते हैं। वहीं दूसरी तरफ अगर लक्षद्वीप की बात करें तो लक्षद्वीप भारत का केंद्र शासित प्रदेश है। लक्षद्वीप से मालदीव करीब 700 किलोमीटर दूर है। लक्षद्वीप केरल के कोची से 440 किलोमीटर दूर है। लक्षद्वीप 36 छोटे-छोटे द्वीपों का समूह है। साल 2011 की जनगणना के अनुसार यहाँ की 96% आबादी मुसलमानों की है। लक्षद्वीप की कुल आबादी करीब 64,000 है। लक्षद्वीप का क्षेत्रफल करीब 32 वर्ग किलोमीटर का है, यानी मालदीव के क्षेत्रफल से करीब 10 गुना कम। लक्षद्वीप में 10 बसे हुए द्वीप हैं। यहाँ मलयालम भाषा बोली जाती है। सिर्फ मिनिकॉय में लोग मह बोलते हैं, जिसकी लिपि दिवेही है। ये वही भाषा है जो मालदीव में भी बोली जाती है। लक्षद्वीप में लोगों की कमाई का अहम जरिया मछली पकड़ना, नारियल की खेती है। लक्षद्वीप में पर्यटन उद्योग भी तेजी से बढ़ा है। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में कहा गया है कि बीते साल लक्षद्वीप जाने वाले पर्यटकों की संख्या करीब पच्चीस हजार रही थी, यानी मालदीव जाने वाले भारतीयों की संख्या से लगभग आठ गुना कम। दोस्तों, इससे आप देख सकते हैं कि कैसे लक्षद्वीप और मालदीव दोनों बिल्कुल अलग हैं। आप क्या सोचते हैं इस बारे में? हमें अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।